नमस्कार, news eighteen India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ मोनिका ठाकुर। israel hamas से जुड़ी इस वक्त की बहुत बड़ी खबर, गाजा पर israel ने एक बार फिर से एयर स्ट्राइक कर दी है। israel gaza पर दो तरफा हमला कर रहा है। पहला, गाजा की जमीन पर उसके सैनिक hamas को मिटाने में लगातार जुटे हुए हैं। दूसरी तरफ एयर स्ट्राइक कर hamas के ठिकानों को तबाह करने में israel जुटा हुआ है। तो israel ने एक बार फिर से गाजा पर एयर स्ट्राइक की है। और इस बीच आपको बता दें कि israel के खिलाफ युद्ध में hezbollah की एंट्री हो सकती है। कल यानी कि शुक्रवार को hezbollah चीफ अपना संबोधन देने वाले हैं। जंग के बीच पहली बार hezbollah चीफ का संबोधन होने जा रहा है और माना यही जा रहा है कि संबोधन में hezbollah चीफ israel के खिलाफ जंग का भी ऐलान कर सकते हैं। अमेरिका और israel की नजर hezbollah चीफ के संबोधन पर टिकी हुई है।
युद्ध में ब्लैक फ्राइडे का काउंटडाउन, hezbollah करेगा जंग का ऐलान।
التحية لكل أحبتي.
अगले चौबीस घंटे में बदलेगी युद्ध की पिक्चर। hamas का हमदर्द, israel का दुश्मन नंबर वन और Iran का सबसे चहेता hezbollah, जिसने बिना जंग में उतरे israel के लिए ऐसी मुसीबत खड़ी कर दी कि नेतन्याहू को एक साथ डबल फ्रंट पर युद्ध की तैयारी करनी पड़ गई। लेकिन अब तक ना तो hezbollah israel के खिलाफ जंग में उतरा है और ना ही उसने israel के खिलाफ जंग का ऐलान किया। लेबनान की सीमा से उसने अब तक अपनी ताकत का सिर्फ ट्रेलर भर दिखाया है। लेकिन अब पूरी दुनिया की निगाहें hezbollah पर लगी हुई हैं, क्योंकि अगले चौबीस घंटे में hezbollah israel के खिलाफ युद्ध को लेकर बड़ा फैसला करने वाला है। तीन नवंबर को hezbollah चीफ हसन नसरुल्लाह का संबोधन होने वाला है। अपने संबोधन के लिए hezbollah चीफ ने शुक्रवार का दिन चुना है। israel युद्ध के बीच ये पहली बार hezbollah चीफ का संबोधन होने जा रहा है, इसलिए israel के साथ साथ अमेरिका भी hezbollah चीफ की तकरीर का इंतजार कर रहा है, ये जानने के लिए कि hezbollah चीफ अपने संबोधन में क्या ऐलान कर सकता है।
Hezbollah chief Hassan Nasrallah की तकरीर से पहले उसका चौबीस सेकंड का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें लिखा गया है वेट फॉर फ्राइडे, यानी शुक्रवार का इंतजार करो। जिस लेबनान की जमीन पर hezbollah सालों से अपनी जड़ें जमाए हुए है, उस लेबनान से लगते इजरायल के बॉर्डर पर हालात कितने विस्फोटक हैं, पहले जरा वो ग्राउंड रिपोर्ट के जरिए समझ लीजिए।
लगातार इजराइल जो दक्षिणी लेबनान के सरहदी इलाके हैं उन पर हमला कर रहा है। अब तक का सबसे बड़ा हमला हम कह सकते हैं। देखिए, पिछले कई दिनों से हम इस, इस इलाकों में रिपोर्टिंग कर रहे हैं, हमको इतना बड़ा हमला अभी तक नहीं दिखा है। हम तस्वीर आप देखिए, भूमध्य सागर के ऊपर धुएं का गुब्बार आप देख सकते हैं और अभी भी आपको आग लगती हुई नजर आएगी। दरअसल इजराइल कई प्लान पर काम कर रहा है। जो आप पूरा इलाका देख रहे हैं ग्रीन बेल्ट जैसा आपको नजर आ रहा होगा, यहाँ पर कुछ जंगली इलाका और कुछ रिहायशी छोटे छोटे शहर हैं, उनको भी निशाना इजराइल लगातार बना रहा है, क्योंकि ये पूरा जो गढ़ है दरअसल hezbollah का गढ़ है और hezbollah अलग अलग जगहों से इन्हीं जंगली इलाकों से छिप कर इजराइल पर हमले कर रहा है। कल भी hezbollah ने कई दफ़ा अटैक किया और आज सुबह सुबह, अभी मैं आपको बताऊं, अगर लेबनान के में टाइमिंग की बात करें तो करीब पौने सात का वक्त यहां पर हुआ है। दिन भी सही से नहीं निकला है, लेकिन सुबह ही अटैक कर दिया है इजराइल ने, क्योंकि लगातार जो इजराइल है वो hezbollah को पूरी तरीके से ख़त्म कर देना चाहता है।
हालांकि सवाल ये भी है कि hezbollah को इजरायल के खिलाफ जंग में उतरने में इतना वक्त क्यों लग रहा है, क्योंकि युद्ध के पहले दिन से ही hamas चीख चीख कर hezbollah से मदद की गुहार लगाता आ रहा है, लेकिन hezbollah इजरायल पर चंद रॉकेट दाग कर फिर से शांत बैठ जाता है। ये एक हफ्ते पहले हुए hamas और hezbollah के बीच हुई मीटिंग की तस्वीरें हैं, जिसे सार्वजनिक करके ये बताने की कोशिश की गई है कि hezbollah hamas के साथ खड़ा है। इस तस्वीर में hezbollah चीफ के साथ hamas का डिप्टी चीफ मीटिंग करता दिखा था। इस लंबी मीटिंग के बावजूद अब तक hezbollah ने खुलकर hamas का साथ नहीं दिया। उसने खुलकर अब तक इजरायल पर हमला भी नहीं किया। hezbollah अब तक खुद को फिलिस्तीनियों का रक्षक बताता रहा है, लेकिन वो गाजा में जमीनी युद्ध शुरू होने के बाद भी खामोश बैठा है। हालांकि इन सब के पीछे Iran की भी भूमिका मानी जा रही है, क्योंकि कहा जाता है कि hezbollah Iran के इशारे के लिए एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाता। अमेरिका और इजरायल की ओर से दावा किया जा रहा है कि Iran के इशारे पर ही hamas ने इजरायल पर हमला किया। Iran के इशारे पर ही hezbollah रह रहकर लेबनान बॉर्डर से इजरायल पर रॉकेट दाग रहा है और Iran के इशारे पर ही यमन का मिलिशिया ग्रुप हूती भी ड्रोन के जरिए इजरायल के खिलाफ मोर्चा खोल रहा है। अगर अमेरिका और इजरायल के दावों में जरा भी सच्चाई है तो ये सीधे सीधे मौके का फायदा उठाने जैसी स्थिति है, क्योंकि अगर अमेरिका इजरायल युद्ध में लंबे वक्त तक उलझता है तो इससे Iran को ही फायदा होगा।
Iran अच्छी तरह जानता है कि अगर उसने मिलिशिया ग्रुप के जरिए फुल स्केल पर इसराइल के खिलाफ युद्ध शुरू कराया तो इसका खामियाजा उसे भी उठाना पड़ सकता है। अमेरिका को दो युद्धपोत पहले से ही भूमध्य सागर में ऐसी स्थिति को संभालने के लिए खड़े हैं। hezbollah ने अगर फुल स्केल पर युद्ध शुरू किया तो इसके लपेटे में खुद ईरान को आने से कोई नहीं रोक पाएगा और ईरान ऐसी स्थिति को कभी आने नहीं देना चाहता।